Hello friends, welcome back our channel. आप सभी का आपके अपने चैनल पर स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं HPSC PGT COMPUTER SCIENCE के एग्ज़ाम के बारे में। कई बच्चे पूछ रहे थे कि मैम क्या जो है किस तरीके से चीज़ें होने वाली हैं, एग्ज़ाम कब तक होने के चांसेस हैं, एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा, और एक सबसे बड़ा क्वेश्चन HTET 2023 वालों को मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। सारी चीज़ों पे जो है हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं HTET वालों की। तो एक HTET स्टूडेंट का मेरे पास जो है मेरी बात हुई थी उनसे, तो उन्होंने बताया था कि वो ऑफिस में गए थे और फिर वहाँ पर जो है HPSC और DSC इन सब की जो है मीटिंग हुई है और उसके बाद जो है आपको ही पता है कि HTET 2023 वालों को हर बार जो है ना ही देखने को मिली है। उन्होंने बात भी करके देख लिया, कोर्ट केस भी करके देख लिया, बहुत सारी चीज़ें करके देख ली, लेकिन यही बोला गया कि पोर्टल ओपन नहीं होगा। लेकिन फाइनली उनका लास्ट ट्राई हुआ और उसमें उन्होंने जो है लास्ट जितनी भी वैकेंसी जो है री एडवर्टाइजमेंट हुई है, मतलब बार बार जो HTET होने के बाद जो वैकेंसी ओपन हुई है, तो वो उन्होंने दिखाई कि कि सर हमें भी मौका दे दिया जाए। तो इसके ऊपर जो है उन्होंने ये रिप्लाई किया है कि जब भी आपका एग्ज़ाम होगा HPSC PGT COMPUTER SCIENCE का, उससे एक वीक पहले जो है एक जो है आपका पोर्टल ओपन हो जाएगा, सिर्फ वन वीक के लिए ही होगा। तो जिन बच्चों को है कि भाई एग्ज़ाम को लेके HTET वालों को, तो वो जो है अपना 2023 वाले जिनका जिनको है कि भाई तो आप अपनी तैयारी शुरू कर सकते हो, क्योंकि आ, से आ, जो है सब्जेक्टिव पेपर है, आपने इससे पहले ऑब्जेक्टिव की तैयारी की है और अगर आपको लास्ट टाइम पे एकदम से मौका मिलेगा तो आपको टाइम नहीं मिल पाएगा। तो जितने भी HTET वाले बच्चे हैं वो तैयारी शुरू कर दें। मतलब आ, मेरी उस लड़की से बात हुई थी, देखो उसने मुझे ये सारी चीज़ें बताई हैं, तो उसके बिहाफ पे ये है कि आपको मौका मिलने के पूरे चांसेस हैं, तो आप अपनी पढ़ाई शुरू कर दें। सेकेंड थिंग ये है कि आ, और ऐसा नहीं है कि HTET की एक एक ही बच्चे से, कई दो चार बच्चों से मेरी बात हुई, उसके बाद कंफर्म मैंने आपको यहाँ पर बताया है, ठीक है। अब जो है एग्ज़ाम होने का, देखो जून में तो कोई पॉसिबिलिटी है नहीं। पहले जो हो रहा था कि मई में ही एग्ज़ाम हो जाएगा, फिर हुआ कि जून में तो हो ही जाएगा, लेकिन जून में कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, आज तीन जून है, ठीक है। और चांसेस हैं क्योंकि आपकी जो हियरिंग है नेक्स्ट डेट जो है वो जो है जुलाई में है, तो हो सकता है कि भाई अब जो है उसका ही वेट किया जा रहा हो और जैसे ही बाईस को कुछ हो उसके बाद जो है आपका एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाए, लेकिन एग्ज़ाम तो आपका होगा, यही आसार लगाए जा रहे हैं कि एग्ज़ाम होगा। अब जून में नहीं है, जुलाई में आपको पता है जुलाई एंड में है, उसके बाद देखते हैं कि क्या रहता है। बाकी पूरी पॉसिबिलिटी है कि जुलाई में या अगस्त में आपका एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवा लिया जाए, लेकिन जब भी एग्ज़ाम कंडक्ट होगा उससे वन वीक पहले आपका पोर्टल ओपन होगा, ठीक है। तो I hope आपको चीज़ें जो है वो क्लियर हुई होंगी। फिर भी अगर कोई बच्चा ऑफिस में गया हो और किसके पास जो है और अच्छे से इन्फॉर्मेशन है तो वो अपडेट दे सकता है, बता सकता है। और आप लोगों को क्या लगता है कि एग्ज़ाम होगा या फिर HTET 2023 वालों को ऐड करेंगे? दोनों क्वेश्चंस पे कमेंट करके बताएं कि दोनों चीज़ों की पॉसिबिलिटी कितनी है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नहीं है सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.